अरे modi जी, देश के अगले प्रधानमंत्री के बारे में आपका क्या ख्याल है? अरे modi जी, मैं तो कहता हूँ मुझे ही प्रधानमंत्री बना दीजिए, क्योंकि modi जी तुमने इतना विकास कर दिया, इतना कर दिया कि खुद विकास को ही नहीं पता चल रहा कितना विकास कर दिया। विकास खुद बेरोजगार पड़ा है घर पे।
अरे ओवैसी, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे भैया तुम कैसे प्रधानमंत्री बन जाओगे? अरे तुम्हारी तो पार्टी हमने देखी ही नहीं। अरे भैया तुम तो अकेले ही पूरे देश में घूमते हो और कोई दूसरा नेता तो तुम्हारी पार्टी का देखा नहीं, इसलिए भैया तुम्हारा नंबर तो कट हो गया। हाँ, मैं जरूर प्रधानमंत्री बनने वाला हूँ अब की बार, क्योंकि modi जी ने इतना विकास कर दिया। अब जनता कह रही है modi जी बस करिए, अब हमको और विकास नहीं चाहिए, क्योंकि भैया हमसे अब बर्दाश्त ना हो रहा इतना अच्छे दिन में रहना।
अरे वाह भैया वाह, तुम लोगों ने तो मौज कर दी, क्या विचार हैं तुम लोगों के। अरे भैया ये फ्री में बट रही है प्रधानमंत्री, तुम सभी प्रधानमंत्री बन जाओ, हम तो तेल लेने चले जाते हैं। अरे अखिलेश बाबू तुम भी बता दो अपना, तुम्हारा क्या ख्याल है इसके बारे में?
अरे modi जी, मेरे कोई ख्याल व्याल नहीं है, मैं तो चाहता हूं कि देश का प्रधानमंत्री योगी जी बने, क्योंकि योगी जी जब प्रधानमंत्री बन जाएंगे तो भैया मैं यूपी का सी एम बन जाऊंगा, क्योंकि उससे पहले मेरा नंबर नहीं पड़ने वाला। मैं तो कहता हूं modi जी आप अपना झोला उठा के घर को निकल जाइए।
अरे modi जी, मुझे एक बात बताइए, क्या तुमने सच में बचपन में चाय बेची थी या ये बात भी यूं ही हवा में गोला छोड़ दिया कि भैया modi जी ने तो चाय बेची बचपन में और लोगों ने मान लिया? क्यों योगी जी, आपको क्या लग रहा है, क्या सच में modi जी ने चाय बेची होगी?
अरे अखिलेश बबुआ, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे जब modi जी ने कहा है कि उन्होंने बचपन में चाय बेची है तो भैया बेची होगी, क्योंकि modi जी कभी झूठ नहीं बोलते। इस वजह से हमें कोई शक शुबा नहीं है, बिल्कुल बेची होगी। वो अलग बात है कि हमें अभी तक ऐसा कोई एक बंदा नहीं मिला जिसने ये कहा हो हाँ मैंने modi जी के हाथ की चाय पी है। ठीक है भैया, आप ज़्यादा हम क्या कहें, modi जी हमारे नेता हैं बढ़िया वाले।
चुप करो भाई, क्या बेकार की बातें कर रहे हो? अरे मेरे बचपन पे सवाल उठा रहे हो तुम, मेरे बचपन पे? अबे तुम्हारा अभी खुद का बचपना चल रहा है, तुम मेरे ऊपर सवाल कर रहे हो। और भाई और बहनों देख लो ये कैसी बातें कर रहे हैं। भाई और बहनों, मैं तुमसे एक ही बात कहना चाहता हूँ, आने वाले इलेक्शन में इनको जवाब जरूर देना, modi जी क्या हैं क्या नहीं। अरे ये बचपन जैसी बातें कर रहे हैं, अभी इनका खुद का बचपना गया नहीं है और ये हमारे बचपन की बात कर रहे हैं।
अरे modi जी, ये किस काम पे लगा दिया हमको? अरे modi जी, इस मिट्टी का करोगे क्या? अरे कोई नया तबेला वबेला बनाना है क्या modi जी? क्या करने का इरादा है modi जी, कुछ तो बताइए।
अरे नहीं नहीं योगी जी, अरे हमको कोई तबेला वबेला नहीं बनवाना, हमें तो अपने लिए एक छोटी सी कुटिया बनवानी है, क्योंकि अब हम कुटिया में रहेंगे। हमने कहा था ना, अरे हम तो फकीर आदमी हैं, झोला उठा के चल देंगे। तो भैया अब लग रहा है कि झोला उठाने का टाइम आ गया, क्योंकि मैंने देश का सारा काम कर दिया, कुछ नहीं छोड़ा। तुमने देखा नहीं पेट्रोल डीजल क्या कितना सस्ता कर दिया, सिलेंडर बहुत सस्ता कर दिया। ओ भैया बिजली तो चौबीस घंटे कर दी सब जगह। इसलिए अब मुझे कोई काम नहीं दिख रहा इस देश में जो मैं करवा सकता हूँ, सब काम हो गया।
अब तो बेरोजगारी भी खत्म कर दी मैंने, अब तो यही काम बचा है भैया, झोला उठा के चल दो।
अरे वाह modi जी वाह। अरे modi जी कहीं तो फेंकना कम करिए modi जी। अरे modi जी इतना कौन फेंकता है जितना तुम फेंकते हो। अरे भैया तुम्हारी वजह से हमारा ये हाल हो रखा है कि हमने अपना ट्रैक्टर बेच के ये तांगा लेना पड़ गया, अब इस तांगे से गुजारा करना पड़ रहा है। अरे भैया इतना पेट्रोल डीजल के दाम आसमान छू गए, तुम कह रहे हो सस्ते कर दिया। अरे राहुल और अखिलेश यादव जी तुम्हारे लिए एकदम स्पेशल और ताज़ा फ्रेश चाय, सिर्फ modi के हाथों की बनी हुई चाय। अरे एकदम कड़क पत्ती वाली चाय है भैया। अरे मैंने बचपन में बहुत चाय बेची थी, लेकिन फिर मुझे मौका नहीं मिला, तब से आज मौका मिला है। ये चाय मैंने अपने हाथों से सिर्फ तुम्हारे लिए बनाई है भैया।
अरे वो modi चाचा, चाय तो बड़ी स्वादिष्ट है भाई तुम्हारी। अरे भैया बातें भी स्वादिष्ट कर लिया करो।
देखिए राहुल जी तुम चाचा मत कहो हमसे। अरे अखिलेश का तो फिर भी चल जाता है भाई चाचा कहना, लेकिन तुम जब चाचा कहते हो तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बड़ा भाई मुझसे चाचा कह रहा है। अरे भाई अपनी उम्र तो देखो यार, तुम ये शादी नहीं करी इसका मतलब ये थोड़ी तुम किसी को भी चाचा बोल दोगे। अरे भैया तुम खुद चाचा बने हुए हो, क्यों अखिलेश बाबू, सही कहा ना मैंने?
अरे modi जी इन सब बातों को छोड़ो, मुझे एक बात बताओ, तुमने एक बात कही थी चुनाव के दौरान कि भैया सबके खाते में पंद्रह पंद्रह लाख आएंगे। अरे modi जी भैया जल्दी डलवा दीजिए वो पंद्रह पंद्रह लाख, मुझे बहुत जरूरत पड़ रही है।
अरे अखिलेश बाबू ये कैसी बातें कर रहे हो तुम? अरे भैया वो एक जुमला था जनता को पागल बनाने के लिए। हमें कुर्सी चाहिए थी, हमें कुर्सी मिल गई। ऐसे तो राहुल गांधी ने भी कहा था कि ऐसी मशीन बनाऊंगा, इधर से आलू डालूंगा उधर से सोना निकलेगा।
अरे अखिलेश बाबू तुम्हारा ट्रैक्टर कहाँ चला गया भैया? अरे जो तुम बैल खरीद लाए। अरे भैया इतने बुरे दिन भी आ गए क्या तुम्हारे अखिलेश?
अरे modi जी बस तुम्हारी कृपा से सब बिक गया। अरे modi जी इतना महंगा तेल करके डीजल इतना महंगा कर दिया और तुम बोल रहे हो कि भैया ये बैल क्यों खरीद लाए। अरे तुमको नहीं पता चल रहा? अरे भैया आम आदमी की हालत खराब हो रखी है, ये अब तो बैलों से ही काम चलाना पड़ेगा, इसी से जमींदार किसानी करनी पड़ेगी हमको। हमारे भैया वही पुराने दिन लौटा दो, बुरे दिन लौटा दो modi जी, हमें इतने अच्छे दिन नहीं चाहिए। अरे समझा करो बात को, हालात खराब हो रखे हैं इस समय।
अरे अखिलेश बाबू ये अच्छे दिन ही चल रहे हैं, बस तुमको दिखाई नहीं दे रहा। अरे सिलेंडर बारह सौ रुपये बिक रहा है, डीजल पेट्रोल इतना महंगा बिक रहा है, सरसों का तेल दो सौ बिक रहा है। अरे भैया तुम अगर देश हित के लिए इतना महंगा नहीं खरीद सकते तो तुम्हारी देशभक्ति पे शक हो रहा है मुझे। क्यों योगी जी,
सही कहा ना मैंने?
अरे बिल्कुल modi जी, modi जी तुमने जब भी कुछ कहा है बिल्कुल सच कहा है और बिल्कुल सही कहा है। अरे तुम modi जी झूठ तो कभी बोलते नहीं। अब तुम कह रहे हो अच्छे दिन चल रहे हैं तो भैया अखिलेश अच्छे दिन चल ही रहे होंगे, जब modi जी ने कहा है तो कोई शक नहीं है।